Hello friends, this is Deepak Singh और आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे AJAZ PATEL के बारे में। ये टॉपिक हम इसलिए डिस्कस करेंगे स्पोर्ट्स के कंटेक्स्ट में, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। आपको पता होगा स्पोर्ट्स के रेलेवेंस, क्योंकि UPSC में इस साल प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछे गए थे, तो ये UPSC civil services examination के लिए और बाकी सारे जो गवर्नमेंट एग्जाम्स है उसके लिए इंपॉर्टेंट है। ये सिर्फ प्रीलिम्स रिलेटेड और फैक्ट्स रिलेटेड इंपॉर्टेंट है, इसमें मेंस का क्वेश्चन तो फॉर्मुलेट होता नहीं है। So here the three C approach won't apply, it's only the contemporary aspect that I will be discussing. तो ये टॉपिक हम इन इस पर्सन के बारे में हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि रिसेंटली ये न्यूजीलैंड के हैं। नाम इनका ये देखा जाए तो आपका एक साउथ एशियन नेम लगता है, इंडियन पाकिस्तानी बांग्लादेशी टाइप का लगता है, पर ये मुंबई में बॉर्न हुए थे and he migrated to New Zealand in his early age, और फिर अब ये न्यूजीलैंड के सिटीजन हैं। तो न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं, इन्होंने इंडिया के अगेंस्ट एक टेस्ट मैच में मुंबई में एक इनिंग में, टेस्ट मैच के एक इनिंग में दस में से दस विकेटें ली हैं। तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि कौन-कौन से पहले जो प्लेयर्स थे जिन्होंने ऐसी अचीवमेंट करी थी। तो ये आज तक क्रिकेट हिस्ट्री में तीसरे ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में, फर्स्ट क्लास की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, बट टेस्ट क्रिकेट में जिन्होंने दस में से दस विकेटें ली हैं। जो पहले इंसान थे वो थे जिम लेकर, जिन्होंने ये फीट 1956 में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट अचीव करी थी। ही वॉज एन इंग्लिश, ये ब्रिटिश थे, इंग्लैंड के प्लेयर थे। तो इनकी खास बात तो वैसे ये भी है कि इसी टेस्ट मैच में, आपको पता है टेस्ट मैच में दो इनिंग्स होती हैं, तो इसी टेस्ट मैच की दूसरी इनिंग में, पहली इनिंग में इन्होंने नाइन बाय फोर्टी सेवन की फीट अचीव करी थी, एक विकेट किसी और प्लेयर ने स्पिनर ने ली थी। तो उसके दूसरी इनिंग में इनको लगा कि चलो यार कि अभी नाइन बाय फोर्टी सेवन ही अचीव करा है, मुझे तो रिकॉर्ड नहीं बन पाया मेरा दस में से दस विकेट्स का। तो उसी की दूसरी इनिंग में इन्होंने टेन बाय फिफ्टी थ्री अचीव करी थी। तो टोटल इनकी मैच फिगर्स कितनी हो गई, इनकी नहीं नाइन बाय थर्टी सेवन थी, तो टोटल इनकी मैच फिगर्स थी नाइनटीन बाय नाइनटी। तो उसमें मैच में जिसको लेकर मैच कहा जाता है उसमें उन्होंने बीस में से उन्नीस विकेटें ली थी। ये जिम लेकर की अचीवमेंट थी। दूसरा हमारे इंडिया के अनिल कुंबले जी थे, जिन्होंने नाइनटीन नाइनटी नाइन में फिरोज शाह कोटला मैदान में इंडिया में ही पाकिस्तान के अगेंस्ट ये फीट अचीव करी थी। When he achieve the feat, जब इन्होंने की फिगर्स थी, इनिंग की फिगर्स थी टेन बाय सेवेंटी फोर। तो सिंगल हैंडली पाकिस्तान बहुत अच्छा चेस करी थी, पर अनिल कुंबले की बेहतरीन बॉलिंग की वजह से ये उन्होंने फीट अचीव करी थी और इंडिया मैच जीता था। एंड लास्टली अभी जो रिसेंट इसमें इंडक्टी हैं, जो तीसरे प्लेयर्स हैं इस लिस्ट में, तीनों स्पिनर्स हैं, वो है AJAZ PATEL, जिन्होंने इंडिया के अगेंस्ट रिसेंटली दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में ये उनकी फिगर्स थी ten by one ten wickets at the run of one hundred nineteen. तो ये इनकी अचीवमेंट थी, ठीक है। तो इसी तरीके से टेस्ट क्रिकेट हिस्ट्री में तीसरे बॉलर बन गए।
इनका पूरा नाम है एजाज यूनस पटेल। 1988 में बॉर्न हुए थे, मुंबई में वैसे पैदा हुए थे, पर फाइनली अब ये न्यूजीलैंड चले गए हैं, ठीक है। और ये फीट इन्होंने जो मुंबई टेस्ट मैच में हुआ था वहां पे अचीव करी थी। फिगर्स मैंने आपको बता दिया कि किस किस ने पहले ये फिगर्स अचीव करी हुई हैं। जिम लेकर और अनिल कुंबले के बारे में मैंने आपको बता दिया था, ये इंग्लैंड के थे। तो आज तक की जो सबसे बेस्ट फिगर्स है on the basis of wickets तो तीनों में सेम है, but on the basis of runs Jim Laker की सबसे बेस्ट फिगर्स हैं इस मामले में टेस्ट मैच क्रिकेट में विकेट्स के कंटेक्स्ट में। कुछ और पॉइंट्स नोट करती हैं, वो ये है on the two previous instances ये जो फिगर्स अचीव करी थी किसी बॉलर ने अपने होम ग्राउंड पे अचीव करी थी। जिम लेकर ने इंग्लैंड में ही अचीव करी थी, अनिल कुंबले ने इंडिया में अचीव करी थी, पर AJAZ Patel ने फॉरेन सॉइल पे यानी कि फॉरेन कंट्री में जाके, क्योंकि अब technically he is a New Zealand, तो न्यूजीलैंड के हैं पर इन्होंने दूसरी कंट्री में जाके इंडिया में जाके अचीव करा है, तो ये पहले ऐसे हुआ है। एंड ऑल्सो जो पहले इंस्टेंसेस थे इन दोनों के बॉलिंग के, इन दोनों ने सेकंड इनिंग्स में, मतलब जो आपकी दूसरी ऑपोजिशन की सेकंड इनिंग्स होती है उसमें अचीव करा था, इन्होंने फर्स्ट इनिंग्स में ही अचीव कर लिया था, ठीक है, ये भी है। And in the second half दोगे Laker's ten came in the third innings and Kumble's in the fourth inning, मतलब ऑपोजिशन की, जैसे ऑस्ट्रेलिया की उस टाइम पे सेकंड इनिंग चल रही थी और पाकिस्तान की उस टेस्ट मैच में फोर्थ इनिंग चल रही थी, बट इन्होंने इंडिया की फर्स्ट इनिंग में अचीव करा था। He also overtook the record of Richard Hadlee as the bowler with the best figures for New Zealand, who took 9 by 52 against Australia in 1985. ठीक है, and this is also the first instance of a left arm spinner taking 10 in an innings in test match. और अगर हम वनडे इंटरनेशनल की बात करें, जैसे हम ओडीआई कहते हैं, 50 ओवर्स गेम की अगर बात करें तो उसमें जो बेस्ट फिगर्स है वो है चमिंडा वास की, जो श्रीलंका के हैं, जिन्होंने जिम्बाब्वे के अगेंस्ट 2001 में फिगर अचीव करी थी ऑफ एट बाय नाइनटीन। तो फ्रेंड्स ये इसके एस्पेक्ट थे, इसमें और ज़्यादा कोई डायमेंशन तो है नहीं। जो भी रिलेटेड अगर क्वेश्चंस बनते थे कि इन्होंने पहले बॉलर हैं जिन्होंने ये दस विकेटें फॉरेन सॉइल में अचीव करी है, पहले लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं जिन्होंने ये फिगर अचीव करी है, दोनों राइट हैंडर थे, ठीक है, और ये इन्होंने अपनी मतलब ऑपोजिशन की फर्स्ट इनिंग में अचीव करा था, बाकी दोनों ने सेकंड इनिंग में अचीव करा था। तो ये की डिफरेंसेस हैं। और वनडे क्रिकेट का भी मैंने आपको बता दिया है और मैंने आपको बता दिया था किस किस ऑपोजिशन के कंटेक्स्ट में है। तो फ्रेंड्स ये था मेरा लेक्चर, आई होप आपको अच्छा लगा हो। अगर आपको अच्छा लगा है then do like the lecture, share it and subscribe to the channel of A Cube I S. ये बहुत सारे हम social media प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल है, फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, टेलीग्राम हो गया, यूट्यूब हो गया। ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine three one nine zero five seven six double zero. तो फ्रेंड्स ये था मेरा लेक्चर। मैं साथ में आप लोगों को ये कहना चाहूँगा, हो सकता है कुछ लोगों को अभी भी लगे कि ये लेक्चर मैंने क्यों कंडक्ट करा है, इसकी कोई रेलेवेंस नहीं है।
बट ये बात पिछले साल भी काफ़ी लोग कहते थे, उससे पिछले साल भी कहते थे कि UPSC ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछ सकती। मैं आपको बताना चाहूँगा कि काफ़ी साल पहले, तीन चार साल पहले UPSC ने मेंस में डिसीजन रिव्यू सिस्टम जो क्रिकेट में इंप्लीमेंट करा जाता है, डीआरएस जैसे हम कहते हैं, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा था मेंस के एग्जामिनेशन में। और इस साल प्रीलिम्स में भी UPSC ने क्वेश्चन पूछे हैं sports related, awards related, day of observance. तो ये माइनर टॉपिक्स होते हैं, पर हो सकता है पूछ लें। UPSC को भी लगता होगा कि यहाँ पे राजेंद्र नगर में या फिर ऑनलाइन सेंटर्स में आपको बहुत सारे हैवी हैवी टॉपिक्स पढ़ाए जाएंगे, हो सकता है उसके बारे में पूछ लें, डिटेल में कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन पूछ लें, इस पर नज़र नहीं जाएगी। तो इस चक्कर में हो सकता है वो ये भी पूछ लें, to check that you are aware of of all the dimensions. ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपकी पॉलिटी, इंटरनेशनल, इन सब पे, स्पोर्ट्स पे भी आपकी कितनी इंटरेस्ट है उसके बारे में भी वो पूछ सकते हैं। तो इस साल 2021 का जो प्रीलिम्स था उसमें क्वेश्चंस पूछे गए थे स्पोर्ट्स अवार्ड्स पे। तो ये जो आपको लगता है कन्वेंशनली UPSC के टॉपिक्स नहीं है, उसके कंटेक्स्ट में पूछे गए। एंड साथ में मैंने आपको बताया बाकी सारे जो एग्जाम्स हैं, बैंक पीओ, एसएससी वगैरह, स्टेट एग्जामिनेशन है, उसके लिए भी रिलेवेंट है स्पोर्ट्स। तो then my advice is not to ignore it. So friends, this is Deepak Singh on behalf of A Q IAS. Bye, take care.